यह कहानी समाज के अनेक बुराइयों और कृतियों पर एक प्रकाश डालती है, जिसमें नशा, बलात्कार, जीवों पर अत्याचार आदि अनेक विषयों पर आधारित है। साथ ही साथ नारीवाद और तनाव, इंसानियत और खुदकुशी जैसे गंभीर विषयों पर भी दृष्टिकोण रखा गया है। इस कहानी के सभी नाम और पात्र काल्पनिक हैं। इसका वास्तविक जीवन से कोई संबंध नहीं है।
शांति बहुत ही सुंदर और शांत स्वभाव वाली लड़की थी। वह इतनी मासूम और शर्मीली थी कि वह अनजानों से और रिश्तेदारों से भी बात करने को घबराती थी। शांति लखनऊ के आवास विकास इंदिरा नगर की रहने वाली थी। वह पढ़ाई में अव्वल थी, इसलिए उसके माता पिता ने सोचा कि उसको अच्छी से अच्छी शिक्षा दी जाए और उन्होंने शांति की एक्स्ट्रा कोचिंग क्लास घर पर ही लगवा दी। अब शांति के बारहवीं कक्षा में थी, इसलिए पढ़ाई कठिन भी थी और उसको समझने के लिए अध्यापक की भी ज़रूरत थी।
शांति के पिता ने उसी के कॉलेज के होनहार अध्यापक अंकित से बात की और वे शांति को उसके घर में पढ़ाने के लिए राज़ी हो गए। अंकित दिमाग का बहुत ही तेज था और कई सारे सवाल जल्दी से हल कर समझा देता था। उसका हंसमुख रवैया था, जिसके कारण उससे सभी लोग जल्द ही आकर्षित हो जाते थे। मगर अंकित के अंदर कुछ बुराई भी थी। वह सिगरेट का सेवन करता तो था ही और जब दोस्तों के साथ शराब भी पीता था, जिसके कारण कभी-कभी वह शांति को पढ़ाने भी नहीं जा पाता था। मगर शांति बहुत ही सीधी सादी लड़की थी और वह अपने पिता को कुछ नहीं बताती थी। उसके पिता दूसरे शहर में काम किया करते थे।
एक रोज़ जब अंकित के दोस्त उसके साथ शराब पी रहे थे तो उसने शांति का ज़िक्र किया कि उसे पढ़ाने जाना है, मगर दोस्तों ने कहा, जाने दो यार, तुम हमारे साथ पियो, आज तुम्हारे भाई का जन्मदिन है और पैग बनाओ और मस्ती करो। अंकित रुक जाता है और शराब पीने लगता है। कुछ देर बाद दोस्त लोग कहते हैं कि यार, शांति वही शर्मा जी की बेटी है ना? अंकित बोलता है हाँ। उसका दोस्त विनोद बोलता है कि वह तो बहुत ही खूबसूरत है और अंकित उसकी बात काटते हुए उसे चुप करा देता है। अंकित के मन में अब बहुत कुछ चलने लगा था।
अंकित अब घर आता है और शांति को फ़ोन करके कहता है कि तुम कल से मेरे घर आ जाओ पढ़ाई के लिए, उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। शांति मान जाती है।
शांति एक दो दिन अंकित के घर अच्छे से पढ़ती है और अंकित अब रोज़ उसको अलग अलग नज़रिए से देखने लगता है। एक दिन जब अंकित का जन्मदिन था और शांति उसके घर पढ़ने आई तो अंकित ने शराब पी और उसने शांति को जबरन शराब पिला दी और शांति के साथ दुष्कर्म कर डाला। यह सब सहकर रोते हुए शांति घर पहुँची और उसकी माँ ने जब यह देखा तो उसके हाल पूछा। मगर शांति तब बहुत घबरा गई थी क्योंकि अंकित ने धमकी दी कि अगर उसने कुछ बताया तो वह उसे और उसके पूरे परिवार को जान से मार देगा। अपनी लोक लाज के भय से उसने दरवाज़ा लगाया और रस्सी पंखे पर जैसे ही डाली, उसकी माँ ने यह करते हुए उसे देख लिया।
अब उसकी माँ ने जल्दी से पड़ोसी से कहकर दरवाज़ा तुड़वाया और उसने अपनी बेटी को सीने से लगाया। तब वह शांति फूट फूट कर रोने लगी और उसने अपनी माँ को सब साफ साफ बता दिया। इधर जब यह सब हो ही रहा था तो टॉमी, जो कि अंकित का कुत्ता था, अंकित कभी कभी उस पर जुल्म और अत्याचार किया करता था और शांति के साथ जो हुआ उसे देखकर टॉमी ज़ोर ज़ोर से भौंके जा रहा था। जंजीर से बंधे होने के कारण वह कुछ कर भी नहीं सकता था, मगर शराब के नशे ने अंकित को अंधा कर दिया था। उसने बड़ा सा पत्थर उठाया और अपने कुत्ते के ऊपर पटक दिया और उस कुत्ते की वहीं मौत हो गई।
उधर यह पूरी बात खबर की तरह फैल गई। लोगों में आक्रोश की लहर दौड़ गई। लोग सड़क पर उतर आए और अंकित के घर के तरफ़ जाने लगे और मानवता आज फिर शर्मसार हो गई के नारे लगने लगे। साथ ही साथ नारीवाद का मुद्दा भी उठ गया कि नारी क्यों सुरक्षित नहीं है।
खैर, वक्त रहते पुलिस अंकित के घर पहुँच चुकी थी और पुलिस ने उसे रंगे हाथों भी पकड़ लिया था। अदालत ने उसे शांति के साथ बलात्कार करने और कुत्ते को जान से मारने के लिए तीस साल की सज़ा मुकर्रर की। यह सज़ा सुनते ही अंकित के होश उड़ गए। उसे अब होश आने लगा था कि शराब के नशे और दोस्तों की गलत संगत से उसने क्या कर दिया, जो उसे नहीं करना चाहिए था। अब उसको यह भी एहसास हो गया था कि एक बुराई के चलते बाकी बुराइयाँ भी अपने अंदर आ जाती हैं। अब वह पश्चाताप के आँसू रो रहा था और अब काफ़ी देर हो चुकी थी।
शांति के पिता ये खबर सुनते ही अपना काम छोड़कर घर वापस लौट आते हैं। शांति अब बहुत ही डरी और सहमी हुई रहने लगी थी। अब आसानी से किसी से बात भी नहीं किया करती है और वह बहुत ही परेशान भी रहने लगी थी। तब उसकी माँ ने उसे समझाया और उसके पिता से कहा, कुछ दिन के लिए सब साथ दूसरी जगह रहने चलते हैं ना। उसके पिता ने बात मान ली और दूसरे शहर में काम ढूंढ लिया। अब शांति और उसका पूरा परिवार भोपाल चले गए और उसके पिता वहीं फैक्ट्री में काम करने लगे। फिर धीरे धीरे वक्त बीता और वक्त ने शांति के घाव भी भर दिए। अब उसके नए दोस्त बन गए थे, जिसके साथ वह खुश रहने लगी थी और एक बाप अपनी बेटी को अपनी नज़रों के सामने पाकर सुकून महसूस कर रहा था।
इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें जीवन में कभी नशे का सेवन नहीं करना चाहिए और गलत संगत का असर होता है, इसलिए हमें गलत संगत में भी नहीं जाना चाहिए। जीवों पर दया करनी चाहिए, आखिर वे भी हमारी तरह एक जीव हैं। तनाव में आकर कोई भी गलत कदम नहीं उठाना चाहिए। स्त्रियों को सम्मान करना चाहिए और बलात्कार आदि बुरे दुष्कर्म नहीं करने चाहिए और जो ऐसे दुष्कर्म करें उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवानी चाहिए। नमस्कार, मेरा नाम है आलोक कुमार राठौर। मैं कानपुर, उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। मैं आईटी इंडस्ट्री में बतौर आईओएस डेवलपर तीन साल काम कर चुका हूँ। मुझे पुराने संगीत सुनने का भी शौक़ है और खेल में शतरंज और क्रिकेट का शौक़ है। इसके अलावा मुझे लेखन में रुचि है और मुझे लिखते हुए लगभग तीन वर्ष हो चुके हैं और साथ ही साथ कुछ मंच पर भी अपनी कविताओं की प्रस्तुति कर चुका हूँ और कुछ ओपन माइक पर भी डिजिटली माध्यम के द्वारा अपनी शायरी और कविताओं से लोगों के दिल में अपने लिए थोड़ी सी जगह बना पाया हूँ। आशा है हमारी यह कहानी आपको पसंद आई होगी और समाज भी यह कहानी से कुछ शिक्षा प्राप्त कर पाई होगी। धन्यवाद।
सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम ऋचा पितलिया है। मैं रतलाम, मध्य प्रदेश की निवासी हूँ और हाल में मैं विक्रम यूनिवर्सिटी से बीकॉम ऑनर्स कर रही हूँ। मुझे लिखना और खाना बनाना बहुत पसंद है। अगर आप सभी को मेरा लेखन देखना है तो इंस्टाग्राम पे पेन टू पेपर पेज पे आप देख सकते हैं।
और इंस्टाग्राम पे आर थ्री फूड्स नाम से ही मेरा फ़ूड पेज भी है।
Hey everyone, myself Ashima Jain. I am from Saharanpur. I am studying MCOM with the course Income Tax Department. I love dancing, cooking and writing. I am writing from last 4 months. Till now, I have got many certificates in writing.
Hello friends, I am Devendra Yadav from Kanpur, Uttar Pradesh. This year my class is 12. Now I started writing some stories and poetries in this lockdown. I have also made a lot of interest in this field and thanks to everyone that I have been given such a big opportunities.
मेरा नाम संदीप तिवारी है, जो कि देवरिया यूपी से बिलोंग करता हूँ। दक्षतापूर्वक मैं एक अध्यापक हूँ और लिखना मेरा एक पेशा है। इसकी प्रक्रिया जब मैं दसवीं में था तब से शुरू हुई तथा जीवनों आधार में मुझे एक लेखक और अध्यापक बनना है। अभी तक ऑनलाइन मैंने बहुत सारे उपलब्धियाँ हासिल की है और आगे भी निरंतर उम्र भर पाने की लालसा है।
I am Harshita Hingar, daughter of Mr. Dinesh and Mrs. Manju Hingar. I belong from Narayangarh, Madhya Pradesh. Currently, I pass out BCom first year. My hobbies are dancing, writing poetry, listening music, cooking, etc. Success is not the key to happiness. Happiness is the key to success. If you love what are you doing, you will be successful. Thank you.